तो देखो ये क्या है, Measurement Of Power by a 2 Wattmeter Method in a delta connection. ये क्या है, आपके लोड डेल्टा कनेक्टेड है, तो इसमें हम पावर कैसे मेजर करेंगे। तो देखो हमने क्या किया, अब हम सेम इसमें भी क्या करना है, आपको जो करंट कॉइल है इसे क्या करना है, किसी लाइन, किसी दो लाइन पे कनेक्ट कर देना है, ठीक है। और जो पोटेंशियल कॉइल होगा वो क्या होगा, एक पर्टिकुलर सिंगल लाइन से कनेक्टेड होगा, राइट। तो इसके अक्रॉस देखो यहाँ से जो आपका थ्री वायर है आर वाई बी, आर के थ्रू क्या करंट जा रहा है आई आर, वाई के थ्रू क्या करंट जा रहा है आई, आई वाई, और बी के क्या करंट, बी के थ्रू क्या करंट जा रहा है आई बी, ठीक है। तो देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, अब देखो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, आपका जो ये करंट कॉइल है डब्ल्यू वन का जो आपका वाट मीटर फर्स्ट है उसका जो करंट कॉइल है उसमें कितना करंट फ्लो हो रहा है आर, ठीक है। आर क्या हो जाएगा, इस नोड पे आप देखो मैंने क्या बोला था, sum of incoming current is equals to sum of outgoing current. तो इस नोड के नोड पे कौन कौन सी करंट आ रही है इस नोड पे, मान लो ये नोड ए है, हाँ ठीक है, मैंने इसे नोड ए मान लिया, एट नोड ए, ठीक है। एट नोड ए हमें क्या लगाना है, केसीएल लगाना है। तो at node, at node A क्या हो जाएगा, इनकमिंग करंट्स पहले आप देखो क्या आ रही है, इस नोड के अंदर कौन कौन सी करंट घुस रही है, आई आर, ठीक है, प्लस और कोई करंट आ रही है I three, right, I three आ रही है, हो गया, बस यही दो करंट्स आ रही है, equals to outgoing current, current कौन सी है आई वन, ठीक है। क्या होता है कि sum of incoming current is equals to out sum, sum of outgoing current, right. तो हमें क्या देखना था, सी आपका जो, अ, करंट कॉइल था डब्ल्यू वन का, वाट मीटर फर्स्ट का, उसके थ्रू करंट कितना फ्लो हो रहा है वो हमें देखना था। तो आर की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, आर इक्वल्स टू आपको क्या मिल जाएगा, I one minus I three, right. यहाँ तक समझ में आ गया। तो मैंने वही लिखा है यहाँ पे, the current in a current, current in coil of, current in current coil of watt meter dub first, ठीक है, आई आर है, आई आर को हम क्या लिख सकते हैं, I one minus I three, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो अब क्या बोला है कि जो आपका <coughs> देखो अब इसके बाद क्या होगा, आपका जो ये पोटेंशियल कॉइल है पीसी, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आपको, पीसी के अक्रॉस क्या करना होगा, आपको वोल्टेज फाइंड आउट करना होगा, तभी तो आप पावर निकाल सकते हो, राइट। तो इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, किसके किसके बीच में कनेक्टेड है, आर और वाई के बीच में, ठीक है। एक या बात याद रखना, जो आपका डेल्टा कनेक्ट, कनेक्शन होता है, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, जो डेल्टा कनेक्टेड जो कनेक्शन होता है उसमें जो आपकी लाइन वोल्टेज और जो फेज वोल्टेज होती है वो क्या होती है, वो दोनों सेम होती है, ठीक है। और जो, ठीक है, और जो स्टार कनेक्शन कनेक्टेड होता है उसमें जो आपका क्या होता है, जो आपका फेज वोल्टेज होता है वो कितना हो जाता है, आपका जो फेज वोल्टेज होगा वो कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपका V L by root three. जो आपका लाइन वोल्टेज होता है उसका क्या होता है, रूट थ्री टाइम्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका होगा इसके अक्रॉस क्या होगा, जो वोल्टेज होगा वो क्या आ जाएगा आपका ई, ये किसके किसके बीच में कनेक्टेड है, आर और बी के बीच में, तो क्या हो जाएगा E R B into power क्या हो जाएगा आपका, power measured by watt meter one क्या हो जाएगा E R B into current क्या था हमारा I one minus I three, right. यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो जो आपका current, current in current coil of watt meter two क्या हो जाएगा, watt meter two current coil क्या है, ये है, इसके थ्रू कौन सा करंट फ्लो हो रहा है, आई वाई, तो आई वाई क्या हो जाएगा आपका, ये हमें फाइंड आउट करना होगा। तो हम क्या ले लेंगे, ये नोड ले लेंगे। इस नोड पे देखो इनकमिंग करंट कौन कौन सी है, एक तो I one आ रहा है और एक आई वाई आ रहा है, तो क्या हो जाएगा I Y plus I one equals to outgoing current कौन सी है, आई टू, ठीक है। तो आई वाई यहाँ से क्या आपका निकल जाएगा, I two minus I one, ठीक है। तो आप क्या कर लोगे, करंट लिख लोगे। करंट क्या हो गया यहाँ पे, देखो करंट आपका क्या हो जाएगा, आई वाई क्या हो जाएगा, I two minus I one, ठीक है। सिमिलरली आप इसके क्या करोगे, इसके अक्रॉस जो वॉट मीटर टू है वो कितना पावर मेजर करेगा, power measure by watt meter two कितना हो जाएगा, इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, इस पोटेंशियल कॉइल के अक्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, ई बी वाई, क्योंकि किसके किसके बीच में कनेक्टेड है, वाई और बी के बीच में कनेक्टेड है, तो क्या हो जाएगा ई वाई बी इंटू आपका करंट कितना मैंने निकाला था, I two minus I one, ठीक है। तो ये आपकी क्या आ गई, फर्स्ट रीडिंग आ गई, और ये क्या आ गई, सेकंड रीडिंग आ गई। वाट मीटर फर्स्ट की रीडिंग ये आई है, वाट मीटर टू की रीडिंग ये आई है। टोटल रीडिंग निकालने के लिए, टोटल जो आपकी पावर रीडिंग है वाट मीटर की, वो निकालने के लिए मैंने क्या करना है, W one plus W two कर देना है, ठीक है।
तो टोटल पावर अपनी कितनी आ जाएगी? W one plus W two. W one क्या था? E R B into I one minus I three plus E W two क्या था? E Y B into I two minus I one. अभी क्या करना, इस सबको सॉल्व कर लेना आप। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, देखो ई सॉरी ये क्या करना, अब देखो दो सिमिलर टर्म्स आ रही है आपकी, I one I one common आ रही है, ठीक है। तो आप I one को क्या करना, कॉमन ले लेना, क्या हो जाएगा E Y B plus E B R. यहां तक समझ में आ गया। अब देखो अब क्या होता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप इसको क्या लिख सकते हो, ये जो करंट है, मतलब ये जो, अ, इक्वेशन है, इसे क्या लिख सकते हो आप, देखो जो वोल्टेज होगा, अ, क्या लिखोगे, E Y B plus E B R plus E R Y, जो इन तीनों का जो सम होता है वो कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो आप क्या कर लोगे, अब क्या करोगे, यहां से क्या है आपका E Y B plus E B R, जैसे उसमें क्या था आपका जो सम था क्या था, जीरो था, इसमें भी क्या होगा, सम क्या होगा, जीरो होगा। उसमें क्या था, करंट था आपका, यहाँ पे क्या वोल्टेज होगा, तो यहाँ से E Y B plus E B R कितना आ जाएगा आपका, equals to minus of E R Y. तो इसके जगह क्या पुट कर दोगे, माइनस ई आर वाई, तो कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, I one into E R Y plus I two into E Y B plus I three into E B R. तो ये आपका टोटल पावर आ गया। तो इससे पहले मैंने क्या बताया था आपको, स्टार कनेक्टेड, और ये क्या है आपका डेल्टा कनेक्टेड, ठीक है। तो ये दो थे, आप जैसे, अ, स्टार कनेक्शन में आप, अ, पावर को कैसे मेजर कर सकते हो जब आपका लोड स्टार कनेक्टेड हो, या फिर जब डेल्टा कनेक्टेड हो तो पावर को कैसे मेजर कर सकते हो। तो ये था नॉर्मल था आपका कि कैसे कैलकुलेट, मतलब जैसे सर्किट में लगा होगा तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे। उसके बाद हम क्या देखेंगे कि जब आप जो आपने लोड्स कनेक्ट किए हैं तो आपका लोड क्या हो सकता है, लीड हो सकता है, लीडिंग लोड हो सकता है, pow-, leading power factor load हो सकता है, या फिर लैगिंग पावर फैक्टर लोड हो सकता है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था, most of the, most of the time हम क्या लेते हैं, लैगिंग ही, लैगिंग लोड ही लेते हैं। तो क्या होगा, जब इंडक्टर लगा होता है तो क्या होता है, आपका लोड लैग करता है, मतलब करंट आपका लैग होगा तो उसे क्या कहेंगे, लैगिंग पावर फैक्टर। और जब आप कैपेसिटर लगाओगे तो क्या होगा, करंट लीड करेगा, ठीक है। तो अब हम क्या देखेंगे, जो अब हम lagging, lagging, uh, lagging, sorry, lagging power factor जब हम लेके चलते हैं तो हमारा पावर कैसे आएगा, ठीक है। ये नॉर्मल था आपका, मैंने इंट्रोडक्टरी पार्ट दिया था कि हम पावर को कैसे मेजर करेंगे किसी भी 3 फेज सर्किट में।